राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव उठनी एकादशी कहा जाता है। भगवान विष्णु चार महीने के शयन काल के बाद देव उठने एकादशी के दिन जागते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार एकादशी के दिन से कोई भी मंगल कार्य शुरू किया जा सकता है। इसके अलावा इस दिन अगर विधिवत पूजा अर्चना की जाए तो पूजा करने वाले व्यक्ति को एक हजार अश्वमेध यज्ञ के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। माना जाता है कि भगवान विष्णु इस दिन विश्राम से जागकर सृष्टि का कार्यभार संभालते हैं। देव उठनी एकादशी से सभी मंगल कार्य शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको देव उठनी एकादशी पर हल्दी से करने वाला एक बहुत ही आसान और अचूक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं। सभी शुभ और मांगलिक कार्यों में हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है। भगवान विष्णु जितना चंदन का टीका करने से प्रसन्न नहीं होते, उससे ज्यादा प्रसन्न हल्दी के तिलक से होते हैं। पीला रंग भगवान विष्णु का प्रिय रंग है और इसमें हल्दी भगवान विष्णु को अधिक प्रिय है। एकादशी के दिन सुबह उठकर स्नान करने के पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाएं और इस पानी से स्नान करें। इससे भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। स्नान करके स्वच्छ पीले रंग के ही वस्त्र धारण करें। आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। अपने मंदिर की सफाई करें। भगवान जी की अगर तस्वीर है तो उन्हें साफ कपड़े से पोंछें और अगर प्रतिमा हो तो उन्हें स्नान कराएं। भगवान जी को वस्त्राभूषण से सुसज्जित करें। भगवान जी को पीले रंग का पीताम्बर पहनाएं। अब एक पात्र में शुद्ध जल लें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिलाएं। एक छोटी सी कटोरी में हल्दी लें, उसमें थोड़ा सा शुद्ध जल मिलाएं। अब इस हल्दी से आप भगवान श्री हरि विष्णु को तिलक करें और माता लक्ष्मी जी को भी तिलक करें। अब एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती भी जलाएं। अब भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी को पीले रंग के पुष्प अर्पित करें। इसके बाद भगवान जी को किसी मिष्ठान का भोग लगाएं। हो सके तो पीले रंग की ही मिष्ठान का भोग लगाएं। मिष्ठान ना हो तो आप शक्कर या बताशे या मिश्री का भोग लगाएं। अब अपने मंदिर में पानी मिली हल्दी से ही आप भगवान विष्णु के पद चिन्ह बनाएं और पद चिन्हों पर भी एक पीले रंग का पुष्प अर्पित करें। अब थोड़ी सी हल्दी आप पानी और गंगा जल के पात्र में भी डालें। इसके बाद घंटा बजाते हुए आप भगवान श्री हरि विष्णु को प्रेम पूर्वक जगाएं।
अब भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार जाप करें। इसके बाद जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी का भी 11 बार जाप करें। एकादशी पर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी करना चाहिए। इस तरह पूजा करने के बाद अब आप भगवान श्री हरि विष्णु, माता लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और उनसे अपने सभी कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। अब आप अपने भी हल्दी से तिलक करें और अपने परिवार के सभी सदस्यों की भी हल्दी से तिलक करें। इससे भगवान जी की कृपा प्राप्त होती है। हल्दी मिला हुआ जल जो आपने पूजा में रखा है उसे उठाएं। सबसे पहले आप इस जल का अपने घर के मुख्य द्वार पर छिड़काव करें। घर का मुख्य द्वार खोलकर आप छिड़काव करें। फिर आप अपने पूरे घर में इस जल से छिड़काव करें। छिड़काव करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहें। ध्यान रखें, इस जल को आप अशुद्ध जगह जैसे बाथरूम और कचरा रखने का स्थान वहां पर ना छिड़कें। इस जल को अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर भी छिड़कें, पर जिन महिलाओं को पीरियड हो रहा हो उनके ऊपर आप यह जल ना छिड़कें। बचा हुआ जल आप प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.